पाठेक पाठ का नाम विविधता की समज आरी इस वीडियो का इंतजार कर रहे होंगे बच्चो मैं आशा करती हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके चेहरे पर एक बहुत बड़ी मुस्कान होगी इस पार्ठ में आप पढ़ेंगे कि लोग एक दूसरे से कई मामलों में भिन्न होते हैं वे ना केवल अलग दिखते हैं बलकि वे अलग-अलग शेत्रों से भी आते हैं बच्चो उनके धरम रहन सहन, खान पान, भाशा और त्योहार आदी भी भिन्न होते हैं बच्चो यह सब भिन्नताएं हमारे जीवन को कई तरह से रोचक एवं सम्रिध बनाती हैं इन भिन्नताओं के कारण ही भारत में विविधता है बच्चो इस पार्ट में हम पढ़ेंगे की विविधता या अनेकता हमारे जीवन को किस तरह बेहतर बनाती हैं और भारत इतनी विविधताओं वाला देश कैसे बना बच्चो आपकी पुस्तक में तीन चित्र बने हैं और एक बॉक्स खाली है उसमें आपका अपना बनाया हुआ चित्र भरना है तो बच्चो आपने देखा होगा की तीनो बच्चो के बनाये हुए चित्र एक दूसरे से बिलकुल भी नहीं मिलते तो बच्चो आप जो चित्र बनाओगे वह भी तीनो चित्रों से भिन्न होगा ऐसा इसलिए है कि आप सब का चित्रकारी करने का अपना अपना एक तरीका होता है बच्चो जिस तरह हमारे चित्रकारी में भिन्नता है उसी तरह हमारे रूप रंग, खान पान, आदी में भी भिन्नता है बच्चो अब हमें खेल खेलेंगे जिसमें आप सब बच्चों को यह बताना हैं कि बाहर जाते समय आप क्या पहनना पसंद करते हो आप अपने घर में कौन सी भाषा बोलते हो आपका पसंद दीदा खेल कौन सा है आपको कौन सी किताबें पढ़ना पसंद है बच्चो आपकी ही कक्षा की एक लड़की जिसका नाम पायल है वह इन सभी प्रश्णों के उत्तर बताती है और कहती है बाहर जाते समय मुझे जिन्स टीशर्ट पहनना पसंद है मैं घर में हिंदी में बात करती हूँ क्योंकि हिंदी हमारी राष्ट्र भाषा है मेरा पसंद दीदा खेल होकी है होकी हमारा राष्ट्रे खेल है मुझे इतिहास के बारे में किताबे पढ़ना पसंद है तो बच्चो आपने ध्यान दिया होगा कि सब के जवाब एक जैसे नहीं है किसी को घर पर पंजाबी, इंग्लिश, मराथी, किसी को क्रिकेट, फुटबॉल पसंद है कई बच्चों को अलग-अलग किताबे पढ़ना पसंद है क्योंकि सब की रुची एक जैसी नहीं होती बच्चो ऐसा भी हो सकता है कि कई बच्चों के जवाब आपस में मिलते जुलते होंगे बच्चों इसे हमें यह अंदाजा हो गया कि कई मामलों में आप अपने साथियों की तरह हैं और कई मामलों में आप उनसे बिलकुल अलग हैं बच्चों अब हम एक कहानी पढ़ेंगे इसमें दो लड़कों की बात की गई है एक छोटा लड़का है जिसने पटे पुराने कपड़े पहन रखे हैं और लालबती के चोराहे पर हिंदी और अंग्रेजी में उस दिन की सुर्खियों को चिला कर अखबार बेशता है दूसरा बच्चा अपनी साइकिल पर वहां से गुजर रहा होता है और पहला बच्चा दूसरे बच्चे के पीछे अंग्रेजी का अखबार लहराते हुए भागता है दूसरा बच्चा पहले बच्चे से हिंदी का अखबार मांगता है तो पहले बच्चे को अश्चर्य हुआ और बोलता है कि आपको हिंदी आती है दिखने में तो आप अंग्रेज लगते हो पहला बच्चा बोलता है इसका मतलब आप हिंदी पढ़ सकते हो इस पर दूसरा बच्चा बोलता है कि हाँ बिल्कुल पढ़ सकता हूँ वह बोलता है मैं हिंदी पढ़ सकता हूँ बोल सकता हूँ और लिख भी सकता हूँ मैंने दूसरे विशय के साथ हिंदी पढ़ी है इस पर पहला बच्चा विशय के बारे में पूछता है तो वह बोलता है यह पढ़ाई लिखाई से संबंधित है इस पर दूसरा बच्चा पहले बच्चे से पूछता है कि तुम कभी स्कूल गए हो वह कहता है कभी नहीं वह बताता है कि जब मैं छोटा था तब मैं अपनी मां के साथ अख़वार बेशता था पर आजकर यह सब अकेला ही कर लेता हूँ दूसरा बच्चा बोलता है कि अब तुम्हारी मां कहा है इतने में बच्चो चोराहे पर हरी बत्ती हो जाती है तो पहला बच्चा पीछे जोर से चिलाता है कि उसकी मां मेरट में हैं अगले दिन पहला बच्चा अपना नाम समीर बताता है और दूसरे बच्चे का नाम समीर होता है और वहे दोनों मुस्कुराते हैं इस पर दूसरा समीर बोलता है कि तुम्हें पता है समीर का अर्थ क्या होता है समीर का अर्थ होता है हवा या पवन पवन पुत्र कौन है जानते हो हनुमान तो इस पर पहला बच्चा बोलता है कि अब से आप समीर एक और मैं समी इस पर समीर एक अपना हाथ आगे बढ़ाता है और कहता है चलो हाथ मिलाओ समीर दो अगले दिन बच्चो समीर दो के चहरे पर चीर परिचित मुस्कान नहीं थी वह बताता है कि मेरट में गड़बड हो गई है वहाँ दंगों में बहुत लोग मारे गए हैं समीर एक मुख्य अखबार की सुर्खियों की तरफ देखता है उसमें लिखा था सामप्रदाइक दंगे समीर दो बोलता है कि मैं मुस्लिम समीर हूँ और मेरे सबी लोग मेरट में हैं और उसकी आँखे भराई अगले दिन बच्चो समीर एक को समीर दो नहीं दिखा ना उससे अगले दिन फिर कभी भी उसे वहाँ समीर नहीं दिखा बच्चो इस कहानी में जो पढ़ा वह विविधता का रूप नहीं है बलकि गैर बराबरी का रूप है बच्चो गैर बराबरी का मतलब है कि कुछ लोगों के पास ना अवसर हैं और ना ही जमीन या पैसे जैसे संसाधन जो दूसरों के पास हैं बच्चो इसलिए गरीबी और अमीरी विविधता का रूप नहीं है बच्चो यह लोगों के बीच मौजूद असमान्ता यानि गैर बराबरी है बच्चो जाती वैवस्था असमान्ता का एक और उदाहरन है इस वैवस्था में समाज को अलग-अलग समुहों में बांटा गया बच्चो अब कहानी से जुड़े कुछ प्रश्णों के उत्तर दो प्रश्ण एक, समीर एक और समीर दो में कोई तीन अंतर बताओ बहुत अच्छे एक बच्चे ने बताया समीर एक को अंग्रेजी जादा अच्छी आती थी वहीं समीर दो हिंदी बोलता है एक और बच्चे ने बताया समीर एक और दो की धार्मिक वैसांस्कृतिक प्रिष्ठ भूमिया भी अलग है समीर एक हिंदू है और समीर दो मुसल्मान खानपान, पहनावा, धर्म, भाशा आदी विविधता का रूप है बहुत अच्चे, एक बच्चे ने बताया समीर एक ने स्कूल में पढ़ाई की और समीर दो कभी स्कूल गया ही नहीं वह अख़बार बेशता था तो बच्चो जो अंतर आपने बताये उन में से कौन-कौन से अंतर उन्हें दोस्त बनने से रोक पाये क्या बता सकते हैं आप? उह, सोचिए उह, बहुत अच्चे एक बच्चे ने उत्तर दिया दोनों की भाशाएं अलग थी फिर भी दोनों ने एक दूसरे से बात की क्योंकि उनके लिए बात करना महत्वपोर्ण था दोनों की धार्मिक वैसान्सकृतिक प्रिष्ट भूमियां भी अलग थी फिर भी दोनोंने दोस्ती की क्योंकि दोनों दोस्ती करना चाहते थे इस प्रकार ये अंतर उन्हें दोस्त बनने से नहीं रोक पाए अगला प्रश्ण है उन त्योहारों की सुची बनाईए जो हो सकता है कि समीर एक और समीर दो मनाते हूँ बताईए बहुत अच्छे आपने बताया समीर एक त्योहार मनाता है होली, दिपावली, दुर्गा पूजा, दशेहरा, रक्षा बंधन, समीर दो त्योहार मनाता है आपने ये कैसे जाना कि वो कौन से त्योहार मनाते होंगे बताईए बहुत बढ़िया आपने बताया कि समीर एक हिंदू है और समीर दो मुसल्मान तो आपने उनके अनुसार, उनके त्योहार बताए अगला प्रिश्ण है, समीर दो स्कूल क्यों नहीं जाता था? अगर वह स्कूल जाना चाहता, तो क्या वह जा पाता? क्या ये सही है कि कुछ बच्चे स्कूल जा पाते हैं और कुछ जा ही नहीं पाते? सोचो और बताओ, बहुत अच्चे आपने बताया, समीर दो गरीब होने के कारण स्कूल नहीं जा पाया इसलिए वह चोटी उम्र में ही अकबार बेचने का काम करने लगा वह स्कूल जाना चाहता तो भी नहीं जा सकता था क्योंकि उसके पास अवसर नहीं थे और ना ही संसाधन थे हाँ, यह बात सही है कि कुछ बच्चे स्कूल जा पाते हैं और कुछ बच्चे स्कूल नहीं जा पाते हैं बच्चो बटवारे का आधार है कि लोग किस किस तरहें का काम करते हैं लोग जिस जाती में पैदा होते थे उसे बदल नहीं सकते थे माल लो कोई बच्चा कुमहार के घर पैदा होता है तो उसकी जाती कुमहार ही होती है वह वही बन सकता है कोई व्यक्ति जाती से जुड़ा अपना पेशा भी नहीं बदल सकता था बच्चो इसलिए उस ग्यान के अलावा किसी अन्य ग्यान को हासिल करना जरूरी नहीं समझा जाता था इसे गैर बराबरी पैदा हुई अब हम पढ़ेंगे विविधता हमारे जीवन को कैसे सम्रिध करती है बच्चो आप सबने भी अपनी जिन्दगी में बहुत दोस्त बनाए होंगे बच्चो आपने उनके घर में अलग तरह का खाना खाया होगा उनके साथ अलग त्योहार मनाए होंगे उनके कपड़े पहन कर देखे होंगे और थोड़ी बहुत उनकी भाषा भी सीखी होगी आपको शायद तरह तरह के जानवरों, रानियों, साहसिग घटनाओं या भूतों की कहानिया पसंद होंगी बच्चो जो भी लोग कहानिया लिखते हैं वे विभिन स्रोतों, किताबों, वास्त्विक जीवन और कल्पना से प्रेड़ना लेते हैं बच्चो भारत विविधताओं का देश है, हम विभिन भाषाएं बोलते हैं, विभिन प्रकार का खाना खाते हैं, अलग-अलग त्योहार मनाते हैं और विन धर्मों का पालन करते हैं वास्तव में बच्चो हम एक ही तरहें की चीजें करते हैं, केवल हमारे करने के तरीके अलग हैं, अब हम पढ़ेंगे की विविधता को कैसे समझा जा सकता है बच्चो करीब दो सवा दो सो वर्ष पहले जब रेल, हवाई जहाज, बस और कार हमारे जीवन में नहीं थे, तब भी लोग संसार के एक भागते, दूसरे भाग की यात्रा करते थे बच्चो वे पानी के जहाज में घोडों या उट पर बैठकर या पैदल जाते थे, अक्सर ये यात्राएं खेती और बसने के लिए नई जमीन की तलाश में या फिर व्यापार के लिए की जाती थे यात्रा में बहुत समय लगता था, इसलिए लोग नई जगय पर अक्सर काफी लंबे समय तक ठहर जाते थे बच्चों लोग जब नई जगय में बसना शुरू करते थे तो उनके रहन सहन में थोड़ा बदलाव आ जाता था कुछ चीजें जैसे उनकी भाषा, भोजन, संगीत, धर्म आदी में नए और पुराने का मिश्रण करते थे उनकी संस्कृती और नई जगय की संस्कृती में आदान प्रदान होता और धीरे धीरे एक मिश्रित यानी मिली जूली संस्कृती उभरती इसी प्रकार बच्चो लोग अलग-अलग तरहें की भोगौलिक स्थितियों में किस प्रकार सामजस से बैठाते हैं उससे भी विविदता उत्पन होती है बच्चो हम बात करें उन लोगों की जो समुत्र के किनारे और जो पहाडों में रहते हैं तो उनके ना केवल कपडों और खान-पान की आदतों में फरक होगा बलकि जिस तरहें का काम वे करेंगे वे भी अलग होंगे अब हम भारत के दो भागों लद्दाक और केरल की बात करेंगे जिसके जरिये हम यह समझने की कोशिश करेंगे कि किसी क्षेतर की विविदता पर उसके एतिहासिक और भोगोलिक कारकों का क्या असर पढ़ता है आये जाने लद्दाक के विशे में बच्चो लद्दाक जम्मू और कश्मीर के पूर्व में पहाडियों में बसा एक रेगिस्तानी इलाका है यहाँ पर बहुत कम खेती संभव है क्योंकि इस क्षेतर में बारिश बिलकुल नहीं होती और यह इलाका हर वर्ष काफी लंबे समय तक बर्फ से धका रहता है इस क्षेतर में बहुत ही कम पेड उग पाते हैं पीने के पानी के लिए लोग गर्मी के महीनों में पिघलने वाली बर्फ पर निर्भर रहते हैं बच्चो यहां के लोग एक खास किस्म की बकरी पालते हैं जिससे पश्मीना उन मिलती है यह उन कीमती है इसलिए पश्मीना शाल बड़ी महंगी होती है लद्दाक के लोग बड़ी सावधानी से इस उन को इकठा करके कश्मीर के व्यापारियों को बेच देते हैं मुक्यते कश्मीर में ही पश्मीना शालें बुनी जाती हैं यहां के लोग दूध से बने पदार्थ जैसे मक्षन, पनीर, एवम, मास खाते हैं हर एक परिवार के पास कुछ गाएं, बकरी और याक होते हैं बच्चो यहां पर कुछ घातियां ऐसी हैं जिन से गुजर कर मध्य एशिया के काफिले उसी इलाके में पहुंचते थे जिसे आज तिबबत कहते हैं यह काफिले अपने साथ मसाले, कच्चारेशम, दरियां आदी लेकर चलते थे बच्चो लद्दाक के रास्ते ही बौध धरम तिबबत पहुंचा, लद्दाक को छोटा तिबबत भी कहते हैं करीब 400 साल पहले यहां पर लोगों का इसलाम धरम से परिचे हुआ और अब यहां अच्छी खासी संख्या में मुसल्मान रहते हैं बच्चो लद्दाक में गाना और कविताओं का बहुत ही सम्रिध मौकिक संग्रह है तिबबत का ग्रंथ केसर सागा लद्दाक में काफी प्रचलित है उसके स्थानिय रूप को मुसल्मान और बौध दोनों ही लोग जानते हैं और उस पर नाटक खेलते हैं बच्चो केरल भारत के दक्षिनी पश्चमी कोने में बसा हुआ राज्य है यह एक तरफ समुद्र से घीरा हुआ है और दूसरी तरफ पहाडियों से बच्चो इन पहाडियों पर विविध प्रकार के मसाले जैसे काली मिर्च, लौंग, इलाइची, हादी उगाय जाते हैं इन ही मसालों के कारण यह एक शेत्र व्यापारियों के लिए बहुत ही अकर्शक बना सबसे पहले अर्बी एवं यहूदी व्यापारी केरल आए ऐसा माना जाता है कि इसा मसीह के धरम दूत संत थाम्स लगभग 2000 साल पहले यहां आए भारत में इसाई धरम लाने का श्रे उन्ही को जाता है और अब से कई व्यापारी यहां आकर बस गए बच्चो वासको डिगामा पानी के जहाद से यहां पहुँचे तो पुर्त गालियों ने युरोप से भारत तक का समुद्री रास्ता जाना तो इन सभी एतिहासिक प्रभावों के कारण केरल के लोग विभिन्न धरमों का पालन करते हैं जिन में यहूदी, इसलाम, इसाई हिंदू, एवं, बौध धरम शामिल है चीन के व्यापारी भी केरल आए, यहां पर मचली पकड़ने के लिए जो जाल इस्तेमाल किये जाते हैं, वे चीनी जालों से हूबहू मिलते हैं, उन्हें चीना वाला कहते हैं तलने के लिए लोग जो बरतन इस्तेमाल करते हैं, उसे चीना चट्टी कहते हैं, इन में चीन शब्द इस बात की और इशारा करता है कि उसकी उत्पत्ती कहां हुई होगी बच्चो केरल की उपजाव जमीन और जलवायू चावल की खेती के लिए बहुत उप्युक्त है और वहां के अधिकतर लोग मचली, सबजी और चावल खाते हैं बच्चो केरल में मनाये जाने वाले योहार ओनम का एक विशेश आकर्षन है नाव प्रतियोगिता बच्चो जहां केरल और लद्दाक की भोगौलिक स्थितियां एक दूसरे से बिलकुल अलग हैं वहीं हम यह भी देखते हैं कि दोनों क्षेत्रों के इतिहास में एक ही प्रकार के सांस्कृतिक प्रभाव हैं बच्चो दोनों ही क्षेत्रों को चीन और अरब से आने वाले व्यापारियों ने प्रभावित किया यहां केरल की भोगौलिक स्थिति ने मसालों की खेती संभव बनाई वहीं लद्दा की विशेश भोगौलिक स्थिति और उन ने व्यापारियों को अपनी और खीन्चा बच्चो अब हम बात करेंगे विविधता में एक्ता की भारत की विविधता या एक्ता को उसकी ताकत का स्रोत माना गया है जब अंग्रेजों का भारत पर राज था तो विभिन धर्म, भाशा और क्षेत्र की महिलाओं और पुर्शों ने अंग्रेजों के खिलाफ मिलकर लड़ाई लड़ी थी भारत के स्वतंतरता संग्राम में अलग-अलग प्रदेशों के लोग शामिल थे उन्होंने एक जुट होकर अंदोलन किया इकठे जेल गए अंग्रेजों का अलग-अलग तरीकों से विरोध किया अंग्रेजों ने सोचा था कि वह भारत के लोगों में फूट डाल सकते हैं क्योंकि उनमें काफी विविधता है और इस तरह उनका राज चलता रहेगा बच्चो मगर लोगों ने दिखला दिया कि वे एक दूसरे से चाहे कितने ही अलग हूँ अंग्रेजों के खिलाफ लड़ी जाने वाली लड़ाई में सब एक साथ थे दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना खुशियों में अपनी हम पर आंसू बहा के जाना सयाद ने हमारे चुन्चुन के फूल तोड़े वीरान इस चमन में गुल खिला के जाना दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना गोली खाकर सोए जलिया बाग में हम सूनी पड़ी कब्र पर दिया जला के जाना दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना हिंदू और मुस्लिमों की होती है आज होली बहते हैं एक रंग में दामन भिगो के जाना दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना कुछ जेल में पड़े हैं कुछ कब्र में गड़े हैं दो बूंद आंसु उन पर प्यारे बहा के जाना दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना बच्चो यह गीत अमरित सर में हुए जलियां वाला बाग हत्याकांड के बाद गाया गया था इस हत्याकांड में एक ब्रिटिश जनरल ने उन शांती प्रिये निहत्थे लोगों पर खुले आम गोलियां चलवा दी थी जो बाग में इकठे होकर सभा कर रहे थे बच्चो महिला पुरुष हिंदू मुसलमान एवं सिख के कितने सारे लोग थे जो अंग्रेजों की पक्षपातपूर्ण निती का विरोध करने के लिए जमा हुए थे उसमें से बहुत लोगों की जाने गई और उससे भी ज्यादा गायल हुए यह गीत उनी ही शहीदों की याद में गाया गया था बच्चो जवाहर लाल नहरू ने अपनी किताब भारत की खोज में लिखा कि भारतिय एकता कोई बाहर से चुपी हुई चीज नहीं है बलकि यह बहुत ही गहरी है जिसके अंदर अलग-अलग तरहें के विश्वाश और प्रताओं को स्वीकार करने की भावना है इसमें विविधता को पहचाना और प्रत्साहित किया जाता है यह नहरू ही थे जिन्होंने भारत की विविधता का वर्णन करते हुए अनेकता में एकता का विचार हमें दिया बच्चो अब मैं आपसे कुछ प्रशन पूछना चाहती हूँ दिये गए विकल्पों में से सही विकल्प चुन कर अपना उत्तर दीजिए पहला प्रशन लद्दाक के बारे में कौन सा कतन सत्य है विकल्प है पहला लद्दाक के रास्ते ही बौध धरम तिबबत पहुचा दूसरा लद्दाक में अच्छी खेती होती है तीसरा लद्दाक में भारी बारिश होती है तो सही विकल्प चुनिए बहुत अच्छे अबाश आपने उत्तर दिया लद्दाक के रास्ते ही बौध धरम तिब्बत पहुचा बिल्कुल सही मेरा अगला प्रश्ण है लद्दाक के लोग पानी पीने के लिए किस पर निर्भर रहते हैं विकल्प हैं पहला टैंकर का पानी दूसरा बारिश का पानी तीसरा बरफ से पिखलने वाला पानी तो बच्चो बताईए बहुत अच्छे अगला प्रश्ण है मुक्य पश्मीना कहां बुनी जाती है विकल्प हैं कश्मीर बिहार केरल तिब्बत तो बताईए सही उत्तर क्या है शाबबाश बहुत अच्छे आपने सही उत्तर दिया कश्मीर अगला अगला प्रश्ण है लद्दाक को विकल्प तिबबत भी कहते हैं, चोटा तिबबत भी कहते हैं, सिर्फ लद्दाक के नाम से जानते हैं, सही विकल्प चुनिए, बताईए, शबाश आपने बताया, इसे चोटा तिबबत कहते हैं अगला प्रिश्ण है तिब्बत के गरंथ का क्या नाम है विकल्प है केसर सागा, सागा केसर, सागा चुनिए सही विकल्प और बताइए बहुत अच्छे आपका उत्तर सही है केसर सागा आएए अगले प्रिश्ण की तरफ बढ़ते हैं केरल में सबसे पहले कौन आए विकल्प है फार्सी और अर्बी, क्रिश्चन और यहूदी, पार्सी और यहूदी, अर्बी और यहूदी सही विकल्प चुनिए बहुत अच्छे सही विकल्प है अर्बी और यहूदी अगला प्रेश्ण इसा मसीह के धरम दूद कोन थे? संथ मॉर्गन, संथ जॉनसन, संथ थॉमस इन में से कोई नहीं तो सही विकल्प बहुत अच्छे, सही विकल्प है संथ थॉमस अगला प्रेश्ण है केरल में मचली जाल को क्या कहते हैं? विकल्प है जाल, मचली जाल, चीना वाला, सही उत्तर ढूंडिये, बहुत अच्छे, चीना वाला अगला प्रेश्ण है केरल में तलने के लिए जिस बरतन का इस्तेमाल करते हैं उसे क्या कहते हैं? चीना चट्टी, तलनी, कडाही सही विकल्प ढूंडिये, बहुत अच्छे, सही विकल्प है चीना चट्टी अगला प्रेश्ण है भारत की खोज पुस्तक किसने लिखी? विकल्प है महात्मा गांधी, जवाहरलाल नहरू, रविंद्रनात टैगोर आपका उत्तर सही है जवाहरलाल नहरू आखरी प्रश्ण पश्मीना उन किस से मिलता है? विकल्प है खास किस्म की बकरी से, लद्दाक से, भेड से, बहुत अच्छे, इसका सही उत्तर है खास किस्म की बकरी से तो बच्चो आज हमने विवीधता की समझ के अंतरगत अपने देश की विवीधता के बारे में जाना समझा आशा करती हूँ, आप सब को ये जानकारी अच्छी लगी होगी, धन्यवाद फिर मिलते हैं अगली कक्षा में झाल